और लोकसभा चुनाव के पहले चरण की वोटिंग से पहले chhattisgarh के नक्सल प्रभावित कांकेर जिले में सुरक्षा बलों ने एक बड़ी मुठभेड़ में उनतीस नक्सलियों को मार गिराया है। इसमें दो इनामी टॉप नक्सली कमांडर शंकर राव और ललिता शामिल हैं। नक्सलियों के खिलाफ ऐसी सफलता के लिए गृहमंत्री अमित शाह ने chhattisgarh सरकार और पुलिस की जमकर सराहना की।
chhattisgarh के कांकेर जिले के छोटे बेठिया थाना क्षेत्र में माड़ इलाके में सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच सोलह अप्रैल को करीब पांच घंटे तक भीषण मुठभेड़ हुई। इस मुठभेड़ में डी आर जी और बी एस एफ के जवानों ने नक्सलियों के ठिकानों में घुसकर उनके उनतीस सदस्यों को मार गिराया। इनमें पंद्रह महिला नक्सली शामिल हैं। इस मुठभेड़ में नक्सली कमांडर शंकर राव भी मारा गया, जिस पर पच्चीस लाख रुपयों का इनाम था। वहीं मारी गई महिला नक्सलियों में दो महिला नक्सली ललिता और मांडवी पर भी पच्चीस पच्चीस लाख रुपयों का इनाम था। शंकर राव, ललिता और मांडवी डी वी सी रैंक के लीडर थे।
अभी तक उनतीस माओवादी की डेड बॉडी रिकवर की गई थी, उनमें से पंद्रह महिला माओवादी और चौदह जो पुरुष माओवादी की डेड बॉडी है उनका शिनाख्ती कार्रवाई की जा रही है। प्राथमिक तौर पर दो डी वी सी मेंबर्स है, जिसमें शंकर एवं ललिता का जानकारी प्राप्त हुआ है। जैसा परिस्थिति आगे निर्मित होगा उस हिसाब से अन्य जो जैसा आइडेंटिफिकेशन और जो वेपन्स का भी जो कुल मिलाकर एक ए के फोर्टी सेवन, एक इंसास, दो एस एल आर और थ्री not three काफ़ी बड़ी संख्या में कार्बाइन नाइन एम एम इस प्रकार के हथियार भी रेगुलर जो ग्रेड वेपन्स भी मिला है।
जैसे ही हम लोग घटनास्थल पर पहुंचे, वहां नक्सलियों को पुलिस के आने की सूचना पहले लग गई और लग, सूचना लगने के बाद उनके द्वारा फायरिंग किया गया और हमारे द्वारा आत्मसमर्पण के लिए बोला गया, लेकिन लगातार नक्सली फायरिंग करते रहे। तब आत्मसुरक्षा पुलिस पार्टी और सुरक्षा बलों के द्वारा काउंटर फायरिंग किया गया और फायरिंग करीब चार घंटे तक चली। चार घंटे चलने के बाद जब घटनास्थल का सर्च किए तो उनतीस नक्सलियों का डेड बॉडी मिला।
घटनास्थल से बड़ी संख्या में आधुनिक राइफल, सात ए के सैंतालीस राइफल, तीन L M G, S L R, carbine, तीन सौ तीन राइफल सहित कई नक्सली सामान बरामद किया गया है।
नक्सलियों के पास से जो सामान अभी आपने डिस्प्ले में देखा है, ऑटोमेटिक वेपन्स मिले हैं और थ्री not three मिली है, भरमार मिले हैं, बी जी एल मिले हैं। ये काफ़ी बड़ा जखीरा में मिला है यहाँ पर नक्सलियों का। बी एस एफ की चौरानवे बटालियन की टीम थी और साथ में कोऑर्डिनेशन में डी आर जी की टीम थी। हम लोगों ने मिलकर ये ऑपरेशन किया है।
गृह मंत्री अमित शाह ने नक्सलियों के खिलाफ अभियान के लिए chhattisgarh सरकार और पुलिस की भूमिका की प्रशंसा की।
chhattisgarh में सुरक्षा बलों को बड़ी सफलता प्राप्त हुई है।
मोदी जी जब से प्रधानमंत्री बने तब से नक्सलवाद और आतंकवाद के खिलाफ एक सातत्यपूर्ण अभियान भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने चलाया है और chhattisgarh में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद वो अभियान में और गति आई है।
इस साल जनवरी से अब तक बहत्तर नक्सल आतंकी ढेर किए जा चुके हैं। एक सौ पचास से ज्यादा आतंकी और उनके सहयोगी गिरफ्तार किए गए हैं। दो सौ से ज्यादा नक्सली इस साल आत्मसमर्पण करके मुख्यधारा में शामिल हो चुके हैं। उन्नीस अप्रैल को लोकसभा चुनाव के लिए पहले चरण का मतदान होना है। ऐसे में चुनाव से पहले chhattisgarh में सुरक्षा बलों ने नक्सल विरोधी अभियान तेज कर दिया है।
नक्सलियों के पास से भारी गोला बारूद सामान भी बरामद हुए। इस वक्त हम दिखाना चाहेंगे नक्सली के पास से जो सामान बरामद हुआ है, के फोर्टी सेवन है, टिफिन बम है, वायरलेस है, कारतूस हैं और देखिए दैनिक उपयोग के सामान भी इनके पास से मिले, बर्तन सामग्री है, इलेक्ट्रॉनिक सामान है, दवाइयाँ हैं, फिर लॉन्चर हैं, के फोर्टी सेवन है, ग्रेनाइट है, तमाम इनके पास से ये हथियार मिले हैं जो नक्सली और पुलिस के जो नक्सल ऑपरेशन में दैनिक उपयोग के सामान उनके पास से बरामद हुए हैं। chhattisgarh में पिछले कई दिनों से chhattisgarh के बस्तर में नक्सल और नक्सली और पुलिस के बीच में यह मुठभेड़ जारी थी। chhattisgarh की पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। Somesh Patel, D D news, Bastar.
उन्नीस अप्रैल के पहले चरण के चुनाव से पहले chhattisgarh में सुरक्षा बलों ने ये बड़ी कार्रवाई की है। और आइए अब बात करेंगे रामनवमी की। देश भर में धूमधाम से रामनवमी मनाई गई, लेकिन सबसे अधिक चर्चा रामलला के राजतिलक की रही। रामनवमी के पावन पर्व पर जब सूर्य की किरणों ने राजतिलक किया तो पूरा दृश्य अलौकिक और दिव्य हो गया। इस अद्भुत दृश्य को देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग जुटे। खुद प्रधानमंत्री मोदी ने इस अद्भुत क्षण को DD News के माध्यम से देखा।
रामनवमी के मौके पर रामलला का सूर्य की किरणों ने राज तिलक किया। रामलला के मस्तक पर जब सूर्य की किरणें पड़ी तो पूरा दृश्य अलौकिक और दिव्य दिखा। रामलला के अलौकिक रूप।